वेल्कम टू दे टार इजुकेशन फ्रेंड्स टार इजुकेशन के डेली करेंट अफेर्स क्लास में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ आज है 14 जुलाई 2021 देखेंगे अब तक के सभी महत्पुर्ण करेंट फेर्स जो आपके आगामी सभी परिक्षाओं के लिए अती महत्पुर्ण होंगे साथ में देखेंगे ज्यादा से ज्यादा एक्स्टा फैक्ट्स जो आपको और उसे आगे रखेगा इस क्लास का PDF आप टार इजुकेशन के डेफ साइट से डाउलोड कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है साथ ही आप टार इजुकेशन के सोशल मेडिया प्लेटफॉर्म्स इन सभी से जुल सकते हैं वहां भी आपको सभी लिंक्स नए पुराने एक साथ मिलते रहेंगे प्रस्ण हिंदी इंग्लिस दोनों में है आपसे आगरा है कि क्लास पुरा देखें तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा और क्लास अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दे चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सस्क्राइब नहीं किये हैं तो अभी सस्क्राइब बटन दबा दें और पहले से सस्क्राइब कर लिये हैं तो आपका दिल से आभार तो चलिए सुरू करते हैं आज का क्लास पहला प्रस्ण है तो इसका सही जवाब है हर्याना हर्याना में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 का आयोजन अब 2022 में किया जाएगा हर्याना में हो रहा है तो उसके बारे में देख लेते हैं पहले हर्याना के राधानी गांदी नगर सौरी सौरी चंदीगर मुख्यमंत्री मनोहरलाल खटर गवर्नर नए बने हैं बंदारुदत्ता त्रेया चलिए यूथ गेम के बारे में कुछ और देखते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का आयोजन 21 नौमबर से पांच दिसंबर 2021 तक आयोजित किया जाना था परन्तु COVID-19 महामारी के कारण अब इसे फरवरी 2022 में हर्याना में आयोजित किया जाएगा यही प्रस्ण था और इस खेल का आयोजन जो है इस बार अंडर 19 केटेगरी में किया जाएगा एसामिल ओंगे और वर्तमार में खेल मंत्री कौन है जब नए मंत्री का गठन हुआ है कि सरकार में मंत्रियां बदले हैं बहुत से तोइसमें resilient तह अब कौन बन गया है आप लोग को याद होगा काफी चर्चित रहा था नियुज मैं इसमाईए बेन्यू से संबंधित गोवा में हाली में एक गोशना हुआ है अंतराष्ट्रिय भारतिय अंतराष्ट्रिय फिल्म महोत्सौ रथात आई एफ एफ आई जिसे इंग्लिस में इंटरनेशनल फिल्म फ इंडिया 2021 का आउजन गोवा में किया जाएगा और इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं यह जो होगा भारतिय अंतराष्ट्रिय फिल्म महोत्सौ यह 2021 में जो हो रहा है यह बाउनवा संस्करण होगा और यह 28 से 28 नॉमबर 2021 तक गोवा में आयोजित किया जाएगा इस ब नया पुरसकार का पुरसकार अवार्ड जो है शुरू किया जा रहा है तो उसका नाम है उस अवार्ड का नाम है सत्य जी तेरे Lifetime Achievement Award और तो देखिए ये अवार्ड पहली बार दिया जा रहा है और सबसे पहले किसको मिलता है जब आयोजन होगा इसका तो होगा और इसका आयोजन जो है भारतिय अंतराश्टिय फिल्म महोत्सो इसका आयोजन केंद्रिय सुचना और परसारण मंत्राले के द्वारा किया जाता है चलिए पूने क्यों नियुज में रहा है तो AFC महिला ACI Cup 2022 का आयोजन पूने में ही किया जाएगा एक्चुली में केवल पूने में नहीं ये मुंबई और पूने दोनों जग़ AFC महिला ACI Cup 2022 का आयोजन किया जाएगा और AFC का फूल्फम क्या होता है ASEAN Football Confederation चलिए ग्वालियर क्यों नियुज में रहा है तो हाल ही में केंद्रिय क्रिसी और किसान कल्यान मंत्री के द्वारा राष्टिय बागवानी बोर्ड केंद्र का उर्गाटन कहां किया गया वही ग्वालियर में किया गया जो कि मद्ध पर्देश में है और केंद्रिय क्रिसी और किसान कल्यान मंत्री के द्वारा ये किया गया तो यह रहा है पहले प्रस्ण से इतने सारे facts आपके लिए चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं हाल ही में किस पूरुष क्रिकेटर को जून महीने के लिए ICC Mains Player of the Month चूना गया है जून महीने के लिए ICC Mains Player of the Month चूना गया है तो सही जवाब है देवोन कॉनवे यह निउजीलेंड के ओपनर बल्लेबाज है ओपनर यहां मैं नहीं लिखा हूँ लेकिन मैं जानता हूँ अलग से भी जानिए तो देवोन कॉनवे निउजीलेंड के बल्लेबाज है और यह तो हो गया पुरुस क्टेगरी में कि ICC Mains Player of the Month जून महीने के लिए कौन है तो देवोन कॉनवे निउजीलेंड से बैट्समेन है महिला बर्ग में बात किया जाए तो ICC Women's Player of the Month और जून मन्थ के लिए कौन चुनी गई है तो सोफी एक्सलेस टोन इनको चूना गया है चलिए पहली यह देख लेते हैं किर्केट की बात हो रही है तो अंतराश्टी अस्तर पर किर्केट खेल का योजन कौन कराता है तो यह ICC कराता है और यह रैंकिंग भी ICC के द्वारा ही जारी किया गया है ICC अर्थात International Cricket Council Headquarter दुबई जो की संजुक अरब अमिरात अर्थात United Arab Emirates का एक सहर है और इसके स्थापना 15 जून 1909 को हुआ है चेयर्मेन ग्रेक बार्कले है और CEO यह मनुसाहनी अभी नहीं है इसको मु कुछ Departmental Inquiry चल रहा है किसी कारण बस अब आगे पता चलेगा क्या इनके साथ हुआ है इन्होंने इस्तिपा दे दिया है तो CEO पद का जो है पोद जो है ICC में खाली है वैसे है इसके लिए करकारी CEO का नियुक्ति किया गया है ICC की द्वरा वह मैं यहां नोट करके नहीं ला है चलिए अगले क्लास में फिर मैं रिपीट कर दूंगा इसको चलिए अब बाकी अपसन देख लेते हैं यह सब क्यों नियुज में रहे हैं यह कौन है यह नियुज में रहे हैं यह जो है कौन नंबर कोश्चन है दोसरा तो मुस्फिकुर रहीम जो है यह भी एक क्रिकेट हैं इनको ICC Men's Player of the Month जून तो उपर वाला भी जैस्ट मेलोन चर्चा की यह है तो मई महिने के लिए ICC Men's Player of the Month इनको चुना गया है मुसिफिकुर रहीम को और यह कहां के हैं तो यह बंगलादेश के क्रिकेट खिलाडी है ध्यान रखेंगे और सोफी एक्सलेस टोन यह कौन है अभी आपको याद होना चाहिए अभी जैस्ट उपर मैंने इसके बारे में बताया है महिलाओं के कटेगरी में ICC Women's Player of the Month और जून मैने के लिए इनको चुना गया है सोफी एक्सलेस टोन अभी जैस्ट यहां देखिए मैंने बताया है यहां पे था पहले प्रस्ट में यहां पे यहां पे यहां पे यहां पे यहां यहां पे यहां रखा है तो इसलिए मैंने य क्यों रहे हैं तो यह ICC के द्वारा अर्थात International Cricket Council के द्वारा भारत के पुर्व किर्केट खिलाडी यही बिनु मांकर को Hall of Fame में सामिल किया गया है यहाल ही का नियूज है यह भी तो याद रखेंगे यह भारतिये किर्केटर हैं बिनु मांकर इनको ICC Hall of Fame में सामिल किया ग प्रदान मंत्री नियुक्त करने का आदेश दिया है तो वहाँ हुआ क्या था प्रदान मंत्री के सर्मा ओली के दस मही को मही महीने में विस्वास मत हारनेक बाद नेपाल में संब्धानिक संकट उत्पन हो गया था और वे नीचले सदन House of Representative में बहुमत हासिल करने में विफ सर्वच नेले ने सेर बहादूर देवबा ये भी पक्षी पाटी के नेता हैं इन्हीं को परधान मंत्री न्यूक्त करने का आदेश देदिया है इन्होंने अभी सपत नहीं लिया है जब सपत ले लेंगे यहां पे हम इसको शेफ्ट कर देंगे तो यह तो होई जाएंगे सप ले लेंगे तो यहां पर आ जाए गए और राश्पति विद्या बालन नहीं विद्या देवी भंडारी वहां के राश्पति हैं चलिए बाकी अपसन देखते हैं अभी अहमद यह मैं उमीद करता हूं आप सभी को याद होगा अभी अहमद कल ही यह परसो का निवज में हम लो चलिए मार्यो दरागी यह कौन है यह इटली के प्रधान मंत्री हैं मार्यो दरागी और इटली के राजधानी रोम है इटली की कर्यंसी इटालियन लिरा है इटली से संबंधित कुछ और फैक्टस देख लेते हैं हाली में G20 स्वास्थ स्वास्थ शीखर सम्मेलन के मेजबानी इटली के द्वारा ही किया गया है एक और है कि किस देश ने किस देश के द्वारा भारत में अपना पहला मेगा फूड पार्क शुरू किया गया है तो वह इटली के द्वारा ही सुरू किया गया है यह फैक्ट के राजधानी ये रेवन है और करेंशी अर्मेनियन द्राम है तो ये सब फैक्ट मिले आपको इसमें चलिए अगला देखते हैं केंद्रिय विदेश मंत्री हाल ही में कहां स्री महात्मा गांधी का परतिमा का अनावरन किया तो सही जवाब है जोर्जिया जोर्जिया में अपने बारत के केंद्रिय विदेश मंत्री जब गया है तो वहाँ पे स्री महात्मा गांधी का परतिमा का अनावरन किया है जोर्जिया में जोर्जिया की राजधानी तबलीसी है करेंसी जोर्जियन लारी है और चलिए बाकी अपसन देखते हैं इसी तरह के प्रस्ण से ही ये जैसंकर बने हुए है चलिए नैरोभी किमने उजमे रहा है तो हाल ही में महात्मा गांधी पुस्तकाले का उदगाटन केनिया की राजधानी जो है नैरोभी यहीं पे किया गया है महात्मा गांधी पुस्तकाले का उदगाटन नैरोभी में कौन किया तो वही विदेश मंत् में अर्थात उसका नाम भी है चेरी का पहला बनेजिक निर्यात कहां किया गया है तो यह दुबई को ही किया गया है दुबई UAE का एक सहर है UAE अर्थात युनाइटेड अरब एमिरेट्स इसका राजानी अबु धावी करेंसी UAE दिरहम और वहां पे क्राउन प्रिंस राजा समिट 2021 का आयोजन युनाइटेड किंग्डम के कॉर्णवाल एक जगह है वहीं पे किया गया है जी सेवन में कितने सदस्य होते हैं यह उसे नाम से यह सफ्ष्ट है जी सेवन इथात ग्रूप सफ सेवन ग्रूप सेवन तो जी सेवन में सदस्य देश साथ ठो हैं कौन-कौन यह कई बर पूछा गया है अपसंस में कुछ देश दी जा जाएगा और ग्रूप से और कुछ एक अपसंस में इसा भी रहेगा जिसे समद्धित वो नहीं रहेगा तो इसा पूछा जाता है प्रूप सेवन के सदस्य देशों के नाम जान लेते हैं जी सेवन समिट 2021 हो सश्य से आई आगे देखते हैं अगला प्रश्न है हाल ही में जारी पुस्तक पालेकु पता भी सेकम ये थोड़ा साउथिरिया का रिजन का ये नाम से है ये पालेकु पता भी सेकम इनके द्वरा लिखा गया है तो ये यला मनचीली सिवाजी के द्वरा लिखा गया है यला मनचीली सिवाजी यह लिखा गया इनहीं के द्वारा खास बात इसमें यह है कि यह जो पुस्तक है पालेकु पटावी सेखम यह इस पुस्तक का भी मोचन अपने बर्तमान उपराश्टपती जो की M. वंकया नाइडू है उनके द्वारा यह इसका भी मोचन किया गया है और पालेकु पटावी सेखम का अर्थ होता है हिंदी में गाउं में रज्या विसेख और एक और बात M. वंकया नाइडू तो सब कोई जनते हैं हम लोगे बर्तमान उपराश्टपती हैं वाइस प्रेसिडेंट हैं इनका पूरा नाम क्या है M. यह यही सौट में है M. वंकया पूरा नाम क्या है क्या की नहीं को और पहले से पता है तो कमेंट में जरूर करके बताएं चलिए अगला बाकी अप्सन देखते हैं वाजीत को और तुलसी यह जब पुस्तक से समझत प्रश्ण है तो बाकी अप्सन भी आपको उसी तरह से मिलेंगे जो कहीं न कहीं कोई प लिए बल्जीत को और तुलसी इन्होंने हाली में एकल लिखा है क्या नाम है दरामायन अफोड शीरी गुरु गोविंद सिंग जी महत्कुर्ण है करीना कपूर खान यह पुस्तक लिख important क्या नाम है इसका यह प्रग्णी बाईबल factor पुस्तक कौन लिखा है करीना कपूर खान वही एक्ट्रेस हेरोईन जो बाद में करीना कपूर थी जो बाद में सायफ अली खान से विवाह रचाई थी तो अब उनका नाम करीना कपूर खान हो गया है उन्हीं नवे ये पुस्तक लिखा है क्या नाम है दब प्रेगनेंसी बा भौ को साजा किया है चलिए आरवी रविंद्रन बेरी इंपोटेंट है ये भी पुस्तक जिन्होंने कौन पुस्तक लिखा है तो पुस्तक का नाम है एनो मलाईज इन लौ एंड जेस्टिस इसका भी मोचन खास इसलिए है कि इस पुस्तक का भी मोचन बर्तमान में सरुच न् के मुख न्याइधिस एन बी रमन्ना के द्वारा किया गया है तो लिखे हैं आरवी रविंद्रन आरवी रविंद्रन सुपरीम कोड के पुर्व न्याइधिस हैं और यह पुस्तक जो है भारत के बरतमान कानून बैवस्ता में कमियों और उनमें बदलाव के जरूरत को अस ये स्पाल सर्मा का जो कि भारतिय क्रिकेटर थे और काफी इंपोर्टेंट ये इसलिए होगा कि ये 1983 में जो भारतिय टीम ने पहला अपना वर्ल्ड कप जीता था क्रिकेट में उसमें ये सदस्य प्लेयर जो है खिलाडी रहे थे और पहले ये देख लेते हैं भारत में क्रिक सेुमबर नाइटी त्वेंटी एट्व है प्रेशिदेन्ट सौरव गंगुली है और सेक्रेटरी जय साह हैं जो कि बरतमान ग्रिह मंतरी श्री eco साहरी के पुत्र है रहे ज्रीकि रिद्थ मंध्टिया के कहा ला रहे है क्या नाम है या सहयोब मंतरा ले या उस Money यह को सहकार सिंग में निधन हुआ है कौन है ये बरिष्ट कांग्रेशी नेता पुर्व मुख मंत्री यह इनका निधन हो गया है लाश्ट डे के डेली करेंटरफेर क्लास में पीके वर्यर पीके वर्यर जो है इनका निधन हुगा है कौन थे ये तो जाने माने आयूरबेद फिजीसियन थे इनका निधन हो गया है और ये केरल राज से संबंध रखते थे और इनको जो है पीके बरियर को पद्म सीरी पद्म विभूसन जैसे प्रुषकारों से समानित किया जा चुका था दिलिप कुमार यह तो विलकुल याद होगा अभिनेता थे हीरो थे दिलिप कुमार उनका नीधन हाली में हो गया है और उन्हें दादा साहव फाल के पुरुषकार जो फिल्म जगत का सबसे बड़ा पुरुषकार है तब पद्म भूसन है तब पद्म सीरी होता है यह सब बड़े-बड़े पुरस अवार्ड हैं भारत सरकार के तरफ से यह सबसे वो पुरस्क्रित किये जा चुके हैं और दिलिप कुमार का पहला फिल्म 1944 में जवार भाटा के नाम से आया था काफी चर्चित रहा था फिल्म औ आगे दिखते हैं अगला प्रस्न है दोस्तों आज जो है बहुत ज्यादा करेंटरफेर्स नहीं मिला दस ही करेंटरफेर्स में यहां पर दस बारा हमको लगता है दस ग्यारा लग रहा है तो उतना ही कोश्चन हम लाए हैं लेकिन टोटल परिच्छा उप्योगी है ज्याद ही बहुत मौत्पुन हमको लगे उतना ही ज्यादा कुछ नहीं लाए हैं और एक और कारण था कि हमको अर्ली मॉर्निंग थोड़ा एक जगा निकलना था इसके कारण से क्लास में रात में ही अभी रिकॉर्ड करके आप लोग के लिए यह सब अपलोड कर दे रहा हूं कल सु जलगाओं में जलगाओं कहा है तो महराष्ट के जलगाओं में जलगाओं में महराष्ट में है यह जलगाओं और इसी जलगाओं में कुमारी अस्थल पर हड़पा यू की कलक्रितियां प्राथ हुई हैं महराष्ट में हुई हैं तो महराष्ट की राजधानी मुंबई मु बेतनाम की राज़धानी हनोई है प्रेसिडेंट रुग्यें जूञान हक, जब 숨क बोल सकते हैं। पदान मंत्री फाम मेंच चिन्ह सीपीवी यह तो अजब तरह का नाम है यही है यह लोग यहां के पद गरहन किये हुए हैं चलिए अगला देखते हैं अगला है प्रश्ण हाल ही में किस उनिवर्सीटी को वन डिस्ट्रिक वन ग्रीन चैंपियन स्वक्षता अवार्ड पदान करने परदान किया जाता है और एक और बात यह है कि कोनेरू लच्मया अलक्षमया एजुकेशन फांडेशन फांडेशन सोसाइटी था उसी को जब विसुभी दाले का दर्जा मिला तो मिलने के बाद उसे ही के लिए इनवर्सीटी के नाम से जाना जाने लगा और बरतमान म है सिक्षा मंत्री के नदी ये सिक्षा मंत्री चलिए नेक्स देखते हैं हाल ही में जारी माई सीरी नगर मोबाइल एप किनके द्वारा लांच किया गया है तो ये सिरी मनोज सिनहा कौन है मनोज सिनहा तो जम्मू कस्मीर के उपर राजपाल है स्री मनोज सिनहा इस अप्लि जम्मु कस्मिर की राजदानी दोठो है जम्मु विंटर सीजन के लिए सिरी नगर समर सीजन के लिए अब चलिए कोश्चन अब दे देखते हैं आज का आज के कोश्चन अब दे हैं हाल ही में किस राज ने टूचाइल्ड पॉलीशी जनसंख्या निती के रुप में चले कि आप लोग जो पढ़ रहा है वो याद भी रह रहा है या नहीं तो चलिए दोस्तों उमेद करता हूं आज का क्लास परिक्षा उप योगी आपको लगा होगा यदि हां तो फिर इस वीडियो को लाइक कर दें ज्यादा से ज्यादा अन्य दोस्तों ग्रूप सोशल मे केल आइकन भी साथ में दबा दें जिससे आगे आने वाले सभी महत्पुर्ण करेंट अफेर्स के क्लास और अन्य क्लास के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलें तो यह रहा आज का क्लास चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में तब तक के लिए गुडबाई ओल क्लास